अंधेरे जीवन में उजाला एक सत्य कहानी श्याम नाम जब की महीमा जैशेरी श्याम उमीद करती हूँ आप और आपका परिवार स्वस्त और कुसल मंगल होगा बावा श्याम की किरपा सादा आप सवी श्याम भगतों पर बनी रहे श्याम का पावन नाम जब करने वाला मनुस्य कभी भी निरास नहीं हो सकता है उस मनुस्य के जीवन के सभी संकट अपने आप ही समाप्त हो जाते हैं जैसे किसी बच्चे को कोई तकलीफ हो और वो रोकर अपनी मा को बुलाता है तब मा दोड़ी चली आती है और अपने बच्चे के सभी कष्टों को दूर करने का पूरा प्रियास कर रही है ठीक उसी तरह जब आप कष्ट में होते हैं तब आपके हिर्द से सच्चे दिल से बावा श्याम को पुकारते हो तब वो पुकार उन तक जरूर पहुंचती है एक बार विश्वास करें इस बात का जब आप बुलाते हैं नाम लेते हैं बावा श्याम ततकाल ही किर्पा करते हैं खाटू वाले श्याम से की जाए तब जरूर किर्पा प्राप्त होती है यही तो बावा श्याम की महानता है खाटू धाम में तो केवल बावा श्याम का ही तो बोल बाला है बावा श्याम सब की सुनते हैं बावा श्याम अपने भगतों को कभी दुख कस्ट में नहीं देख सकते हैं आज बावा श्याम की किर्प्या की एक सच्ची कहानी सुनाने वाली हूँ जो नौइडा के रहने वाली सुलेखा जी की है इस कथा को सुन कर आपको पता चल जाएगा कि बावा श्याम अपने भक्तों को कभी निरास नहीं करते हैं आप एक बार श्याम नाम जब करना शुरू तो करें इस कहानी को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें उससे पहले जो लोग खाटू के राजा स्याम चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और जादा से जादा स्याम भक्तों के साथ शेयर करें ताकि वो भी बावा श्याम की सची कहानी चमतकार के बारे में जान सके सुलेखा जी ने बताया बावा श्याम के नाम का निरंतर जाप करने से बड़े से बड़े संकट भीटल जाते हैं हमारे पूर जन्मों के कर्मों के द्वारा जो बार-बार परेशानिया आ रही हैं हम उन संकटों का सामना करते हैं और सारे कस्ट समाथ हो जाते हैं यदि हम सच्चे भाव निष्ठा से श्याम नाम का जब किया करें तो सभी मनुस्यों का जीवन बदल कर ही रहेगा ये मेरे साथ हुआ है श्याम बाबा की किर्पय मुझ पर हुई है मेरे जीवन का सारा अंधकार दूर हो गया है मेरे जीवन में सब कुछ अच्चा चल रहा था जब कोरोना आया कोरोना ने बहुत सारे लोगों के जीवन में उथल पुथल मचा के रख दी उसमें मेरा परिवार भी सामिल था कोरोना के दोरान मेरे पती की नौकरी चली गई थी जिसकी वजह से हमारी आर्थिक इस्तिती बिगड गई घर का खर्चा निकलने में भी बहुत परेसानी हो रही थी मुझे सिलाई का काम आता था बस बड़ी मुश्किल से ही खाना खर्चा निकल पा रहा था मेरे बच्चों के स्कूल फीस भी जमा नहीं हो पा रही थी मेरे मायके वालो और मेरे ससराल वालो ने कुछ हमारी मदद की पर वो भी कहां तक करते पर हमारा पर्मानेंट सॉलूसन नहीं निकल पा रहा था मेरे पती भी नौकरी ढूनने की बहुत कोसिस कर रहे थे परंतु नौकरी नहीं मिल पा रही थी उस वक्त ऐसा लग रहा था कि जैसे हमारा जीवन रुखसा गया है हर जगह से निरासा ही निरासा मिल रही थी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि क्या करें जिस से हमें इन संकटों से मुक्ती मिल जाए मेरे ही पडोस के घर में एक परिवार रहता है, जो बावा श्याम को बहुत मानते हैं, उनकी पूजा आराधना करते हैं, हर ग्यारस पर बावा का घर पर कीर्तन करते हैं, हर महीने खाटू धाम जाते हैं, उनके घर में इत्र की खुस्बू आती रहती है, परिवार के सभी सद बड़े ही प्यार से रहते हैं। एक दिन में उनके घर गई। तब मैंने उनको अपनी परेसानी के बारे में बताया। तब उन्होंने कहा बावा श्याम बड़े ही करणा में हैं। वो अपने बच्चों को कभी कस्ट में नहीं देख सकते हैं। आप हर दिन बावा श्याम की पूजा करिए। बावा श्याम को प्यारे प्यारे भजन सुनाया करें। रिजाया करें। उनके नाम का जाप करिए। उनके मंत्रों का उच्चारन करिए। उनकी किरपा से आपके जीवन में जो भी संकट हैं, कस्ट हैं, दुख तकलीफ हैं, ज अब मैंने उनकी बातों को मानकर बावा श्याम की पूजा करना शुरू कर दिया बावा श्याम के नाम का जाब करना शुरू कर दिया क्योंकि हमारे जीवन में निरासा ही निरासा थी बस बावा श्याम के नाम का ही आखरी सहारा था बावा श्याम से ही अब उम्मीद थी कि अ बाबा श्याम ही हमारे जीवन के अंधकार को ही दूर करेंगे फिर मेरा नाम जब निरंतर चलता रहता था और जब मैं पूजा करती थी तब बहुत देर तक बाबा श्याम से बाते किया करती थी जैसे वो ही मेरे सब कुछ है माता पिता भाई बहन सब कुछ मैं हर दिन अपनी सारी बाते बताया करती थी ऐसा करने से मुझे बहुत सुकून मिलता था मेरी सारी टेंसन खतम सी होने लगी थी मुझे स्याम जब करते हुए करीब तीन महीने ही हुए थे जब मैं सो रही थी तब मैंने बावाश्याम के समक्ष रोते हुए खुद को देखा और बोल रही थी बावाश्याम खालो वरना मैं भी कुछ नहीं खाऊंगी तब बावाश्याम ने भोग को ग्रहन किया और मुस्कुराते हुए बोले तू चिंता नहीं कर तब मेरी आँख खुल गई तब ही मैं अपने घर के मंदिर में गई और देखा कि जो मैंने बावाश्याम के समक्ष जल का गिलास रखा था उस गिलास में जल नहीं था, सारा पानी खतम था, तब मैंने दुबारा जल भरकर रखा मैं बहुत खुश थी, मुझे बाबा शाम ने दर्शन दिये, अब मेरा विश्वास और भी बढ़ गया था, शाम नाम जब पर इस सपने के दो तीन दिन के बाद ही मेरे पती को नौकरी मिल गई, फिर धीरे धीरे हमारी आर्थिक इस्तिती ठीक होने लगी, हमारे बुरे दिन दूर होने लगे, पर अन्तु मुझे एक बात समझ में नहीं आई की, हमारे जीवन में बुरे दिन आते ही क्यूं है, जो ये हम मनुस्य को तोड़ कर रख देते हैं। एक दिन में अपनी दादी मा से बात कर रही थी, तव उन्होंने बताया की, हमारे जीवन में जो भी संकट आते हैं, वो हमारे पूर जनम के पाप कर्मों के कारण ही आते हैं। हमें अपने एक एक कर्म का हिसाब देना होता है। भोग भोगने पड़ते हैं, चाहे हसते हुए भोगों, चाहे रोते हुए। बिना भोग भोगे आपको छुटकारा नहीं मिलेगा। केवल प्रभू का पावन नाम ही ऐसा है, इसमें ऐसी सकती है, जिससे हमारे सारे पाप कर्म नश्ठ हो सकते हैं। फिर उसके बाद मैंने बाबा श्याम का निरंतर जाप करना चालू रखा, उठते बैठते सोते जागते हर समय श्याम नाम का जाप निरंतर चलता ही रहता है, मुझे बाबा श्याम से प्रीत होने लगी थी, मैं खाटू धाम जाने लगी थी, मेरे पती भी बाबा श्याम की प अब जब भी कोई परेसानी होती है तो हम घवराते नहीं है बावाश्याम सब को यूँ ही दूर कर देते हैं हमें अब बावाश्याम से प्रेम है उनकी भक्ती से प्रेम है संसारिक सुक बावाश्याम अब हमें बिना मांगे ही दे रहे हैं श्याम नाम के जाप करने की वज़ा से हमारे जीवन के सारे कश्ट दूर हो चुके हैं, हमारे जीवन में कोई संकट नहीं है, बावा श्याम की किर्प्य बनी हुई है हमारे परिवार के उपर, मुझे लगभग 6-7 महीने हो गए हैं, बावा श्याम का नाम जाप करते हुए, मुझे नाम जप में आनन आने लगा है, नाम जप से सब कुछ स्वते ही, जो चाहो वो पा सकते हो, मुझे आप पूरा विश्वास है कि एक दिन मैं अपने प्रभू बावा श्याम को पा लूँगी, आप मुझे संसारिक माया नहीं चाहिए, आप मुझे चाहिए केवल बावा श्याम की सरण, जिसने मेरे जीवन को खुस्यों से भर दिया है, श्याम नाम जप से मैं अपने जीवन में सब कुछ पा लिया है, श्याम नाम से बढ़कर कुछ भी नहीं है, जब आप श्याम नाम का जाप करोगे, तब स्वैम ही बावा श्याम की किर्पा आपके उपर होने लगेगी, तब ही तो कहा गया है कि कल्युक केवल नाम अधारा है, अपने मन को केवल श्याम बावा श्याम के जाप में लगा दो, जिससे हमारे इस मनुस्य जीवन का कल्यान हो जाए, बावा श्याम के नाम की कितनी बड़ी महीमा है, जो भी बावा श्याम के नाम का निरंतर जाप करता है, उस मनुस्य को सभी प्रकार के सुख स्वैते ही प्राप्त हो जाते हैं, उम पश्याम हमारा जेशिर इश्याम